नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका बिजनेस दोस्त आशीष अग्रवाल और आप सभी देख रहे हैं Franchise Batao. दोस्तों, Franchise Batao पर मैं आपके लिए नए नए बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आता हूं और आज मैं आपके लिए एक बहुत ही एक्सक्लूसिव Franchise Opportunity लेकर आया हूं। दोस्तों, ये franchise opportunity food and beverages की Franchise है। दोस्तों, आप सभी लोगों ने Momo Magic cafe का नाम तो सुना ही होगा। मैंने अपने इसी चैनल पर पहले भी एक वीडियो डाला है Momo Magic cafe के बारे में। ये वीडियो मैंने डेढ़ साल पहले डाला था, तब इनकी केवल दो Franchise हुआ करती थी, एक पटना में और धनबाद में। और आज के दिन Momo Magic cafe की 20 से ज़्यादा Franchise हैं ऑल ओवर इंडिया में। आपको मुंबई में, फरीदाबाद में, बेंगलोर में, त्रिपुरा में, असम में, हर जगह आपको इनकी Franchise मिल जाएंगी। दोस्तों, Momo Magic cafe एक मल्टी क्यूजाइन रेस्टोरेंट चेन है जो आपको क्लाउड किचन, टेक अवे और डाइनिंग हर तरीके की Franchise Opportunity दे रहा है और आप केवल पाँच लाख रुपए से इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्या-क्या मिलता है, किस-किस तरीके से आप इस Franchise को शुरू कर सकते हैं, आपका प्रॉफिट मार्जिन कितना है, आपकी रॉयल्टी कितनी रहती है, यहाँ पर आपका रिस्क कितना है, आप कितने टाइम में ब्रेक इवन कर लेते हो, कितने टाइम में आपको आरओआई आ जाता है, ये सब चीज़ें बताने के लिए मैं आपको अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर ले जाऊंगा, जहां पर मैं आपको दिखाऊंगा इनके पूरे बिजनेस प्लान के बारे में। दोस्तों, Momo Magic cafe जो multiple type of momos, continental और चाइनीज के लिए फेमस है, आज के दिन इनके 20 से ज़्यादा ब्रांड्स रन कर रहे हैं और सभी ब्रांड्स बहुत ही प्रॉफिटेबली रन कर रहे हैं। तो आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि आप अपने शहर में भी कम इन्वेस्टमेंट में इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं और यहाँ पर आपको फुल सपोर्ट मिलता है Momo Magic cafe की तरफ से। भले ही वो शेफ का सपोर्ट हो, ट्रेनिंग का सपोर्ट हो, आपके ब्रांडिंग का सपोर्ट हो, हर तरीके का सपोर्ट आपको Momo Magic cafe देता है। दोस्तों, इस सपोर्ट के बलबूते ही वो एक साल के अंदर 20 से ज़्यादा लोकेशन पर पहुंच पाए हैं और इनका एम है कि आने वाले एक से डेढ़ सालों में इंडिया में 100 सेंटर्स पर अपना कैफे स्टार्ट करना। सो फ्रेंड्स, मैं आपको इस पूरे बिजनेस मॉडल के बारे में ज़्यादा बताने वाला हूं। ज़्यादा बताने के लिए मैं आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर लेके जाऊंगा, जहां पर मैं आपको इनका कंप्लीट बिजनेस प्लान दिखाने वाला हूं और किस तरीके से आप इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं ये भी बताने वाला हूं। दोस्तों, पटना से शुरू हुई इस मोमो की चेन ने वो कमाल करके दिखाया है जो इंडिया में बड़े-बड़े चेन्स नहीं कर पाए। इसके पीछे जो सबसे बड़ा रीजन था, इन्होंने इंडियंस के सेंटीमेंट को ये समझा कि उन्हें क्वालिटी क्या चाहिए, उनकी प्राइसिंग क्या होनी चाहिए और दोस्तों हर जगह एक स्पेशल टेस्ट, स्पेशल क्वालिटी और स्पेशल सर्विस लेकर आए। तो आप भी अगर शुरू करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आगे आने वाली सारी Information आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। और साथ ही साथ आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको नई नई बिजनेस अपॉर्चुनिटीज मिलती रहें। सो फ्रेंड्स, हम लोग चलते हैं ऑनलाइन और जानते हैं इस बिजनेस अपॉर्चुनिटी के बारे में विस्तार से।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको कंप्लीट Information देने वाला हूँ Momo Magic cafe के बारे में। अगर आप इस Franchise में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, Momo Magic cafe पटना से शुरू हुआ एक ब्रांड है और आज इनके स्टोर्स बिहार, झारखंड, त्रिपुरा, असम, कर्नाटका, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, नोएडा सब जगह ओपन है। सो यहाँ पर क्या-क्या स्पेशल फीचर्स हैं मोमो मैजिक कैफ़े के। सबसे पहले तो ये पूरा इनका एम्फेसिस रहता है गुड क्वालिटी फूड के ऊपर। इनका जो मेन्यू है वो बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है, बहुत ही अलग-अलग वैरायटीज़ हैं मोमोज की। आउटलेट्स, आप इनके आउटलेट्स पर जाएंगे तो आपको बड़ा ही एक कलरफुल और कोजी डिज़ाइंस मिलेंगे देखने के लिए। और दोस्तों सबसे ज़रूरी चीज़ होती है किसी भी बिज़नेस में वहाँ के स्टाफ का बिहेवियर, जो आपको बहुत फ्रेंडली और बहुत ही ट्रेंड मिलेगा। साथ ही साथ मोमो मैजिक कैफ़े आपको सभी डिलीवरी सर्विस प्रोवाइडर से टाइप करा के देता है, जैसे कि जोमेटो, उबर ईट्स या फिर आप स्विगी का नाम लें, हर जगह आपको ये टाइप करा कर देता है। दोस्तों अगर आप मोमो मैजिक कैफ़े की Franchise लेने की सोच रहे हैं तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा डिसीजन हो सकता है। लेकिन यहाँ पर आप कौन-कौन से फॉर्मेट्स में Franchise ले सकते हैं, तो सबसे पहले आप take away, delivery outlet, food court model या फिर आप क्लाउड किचन की Franchise ले सकते हैं। यहाँ पर आपको जो टोटल स्पेस चाहिए होता है वो चाहिए होता है 200 से 300 स्क्वायर फीट। इसके अलावा अगर आप एक फुल फ्लेज रेस्टोरेंट ओपन करना चाहते हैं, जिसे हम डाइनिंग मॉडल कहते हैं, वो भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको कम से कम 300 से लेकर 600 स्क्वायर फीट का स्पेस चाहिए होता है। जब आप Franchise लेते हैं तो आपको मोमो मैजिक की तरफ से कंप्लीट ट्रेनिंग एंड सपोर्ट मिलता है। आपको कंप्लीट नो how बताया जाता है कि किस तरीके से मोमोज बनेंगे, इनका ऑपरेटिंग मैनुअल क्या है, एसओपी क्या है, एवरीथिंग, हर चीज़ ये आपको ट्रेंड करते हैं। दोस्तों आपके पास एक स्पेशली ट्रेंड शेफ को डिप्यूट किया जाता है, जिसकी की मदद से आपके शेफ भी ट्रेंड हो जाते हैं। और अगर आपको शेफ की रिक्रूटमेंट में दिक्कत आ रही है तो कंपनी आपको सपोर्ट करती है शेफ के रिक्रूटमेंट में भी। टाइम टू टाइम आपको ऑपरेटिंग मैनुअल्स बताए जाते हैं। दोस्तों आपको इन्वेंट्री मैनेजमेंट और सप्लाई चेन में भी पूरा सपोर्ट किया जाता है। आपका स्टोर ओपनिंग से पहले आपके सारे ऑपरेशन सेटअप किए जाते हैं, आपको ऑपरेटिंग मैनुअल्स बताए जाते हैं, टेक्निकल सपोर्ट भी आपको कंपनी की तरफ से मिलता है। और इसके अलावा आपके बिजनेस को रन करने के लिए जितनी भी ज़रूरी चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें मोमो मैजिक कैफ़े आपको सपोर्ट प्रोवाइड करवाता है। नाउ इनका Franchise सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, अगर आप इनके Franchise लेना चाहते हैं तो ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला जो क्राइटेरिया है वो है कि आपके अंदर सेल्समैनशिप स्किल होनी चाहिए, आपके अंदर बिजनेस को करने की एक ललक होनी चाहिए, तभी आप इस Franchise को ले पाएंगे। और दोस्तों जो भी एंटरप्रेन्योर इस बिजनेस को स्टार्ट करना चाहता है वो अपने कंपटीशन वैल्यू को समझे और इसके अलावा दोस्तों फाइनेंशियली कैपेबल होना चाहिए, वो टाइम दे सके, क्योंकि ये एक टाइम टेकन बिजनेस है, restaurant business है, जहां पर आपको पूरा नो how पता होने के बाद भी आपको टाइम देना पड़ेगा और साथ ही साथ आप कस्टमर ओरिएंटेड होने चाहिए। और दोस्तों इसके अलावा आपका एक अच्छा लीडर और मैनेजर होना बहुत ज़रूरी है। सो दोस्तों आइडियल Franchise लोकेशन क्या होगी?
किसी भी restaurant business के लिए जो आइडियल Franchise लोकेशन होती है वो डिपेंड करती है आपके फुटफॉल पर। जहां पर आप ये रेस्टोरेंट ओपन कर रहे हैं वहां पर कितने लोग विजिट करते हैं, जितना ज़्यादा विजिट होगा उस इलाके में उतना ज़्यादा कस्टमर आपके पास आने के चांसेस होंगे। और जिस टाइप का बिजनेस momo Magic cafe का है, जहां पर इनके पास जो मेन्यू साइज है वो छोटा भी है और बड़ा भी है, हो सकता है कुछ लोग सिर्फ स्नैक्स के लिए या टेक अवे के लिए आपके पास आएँ, तो आप जितना भी हाई फुटफॉल इलाके में इस बिज़नेस को ओपन करेंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। वैसे आप यूनिवर्सिटीज़ की कैंटीन में भी खोल सकते हैं, आप कोई शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में खोल सकते हैं, मॉल्स में ओपन कर सकते हैं, हर जगह ये बिज़नेस चलेगा ही चलेगा। यहाँ पर मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी रहेगी। दोस्तों जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो आप टेक अवे भी ओपन करेंगे तो पाँच से छः लाख रुपये कम से कम रहेगी, और अगर आप डाइनिंग स्टार्ट करेंगे तो दस से बारह लाख रुपये तक भी आपकी इन्वेस्टमेंट हो सकती है। इन्वेस्टमेंट बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करती है, आपका एरिया कितना बड़ा है, कितने बड़े एरिया में आप इस रेस्टोरेंट को ओपन कर रहे हैं, वहाँ पर जब जो इंटीरियर कर रहे हैं वो इंटीरियर किस लेवल का कर रहे हैं आप, और उसके अलावा दोस्तों आपने सिटिंग्स कितनी लगाई हैं और आपका किचन सेटअप आप कितना बड़ा बना रहे हैं। तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। एक जो फैक्टर है वो होता है Franchise कॉस्ट। तो इनका जो Franchise कॉस्ट है वो है तीन लाख प्लस जीएसटी। जो रॉयल्टी चार्ज करते हैं Momo Magic cafe ये फिक्स्ड है पाँच हज़ार रुपये पर मंथ। आपको जो एग्रीमेंट टर्म मिलता है वो पाँच साल का मिलता है। पाँच साल तक आपको दोबारा कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ रॉयल्टी पे करनी है फाइव थाउजेंड की। आपकी जो फूड सप्लाई होती है, जो आप फूड लेंगे वो कहाँ से लेंगे दोस्तों, हो सकता है कुछ फूड तो इनके सेंट्रल किचन से आए या फिर उन्होंने बहुत सारे वेंडर्स और ब्रांड्स को अप्रूव किया हुआ है, वहाँ से आप फूड ले सकते हैं। दोस्तों जब आप इनके Franchise लेते हैं तो ये सारा सेटलमेंट का काम Momo Magic cafe आपको वन टाइम करवा के देता है। दोस्तों Franchise लेने का यही बेनिफिट होता है कि आपको एक हैंड होल्डिंग मिल जाती है, आपके बिजनेस को स्टार्ट करवाने के लिए आपको कोई ऐसा इंसान मिल जाता है जिसके पास पहले से एक्सपर्टाइज है, जिसके पास पहले से नॉलेज है, उन्हें सब कुछ पता है कि किस तरीके से आपका बिजनेस चलेगा और वो आपको हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करते हैं। इसीलिए कोई भी तीन लाख, पाँच लाख या दस लाख रुपये Franchise फ़ी देकर भी Franchise लेता है। तो आप Momo Magic cafe की Franchise ले सकते हैं। This is already a very successful brand in India. Now जब आपका ब्रांड ओपन होता है तो आपके ब्रांड को ये प्रमोशन कई तरीके से करते हैं, डिजिटली भी करते हैं और डिजिटली के अलावा आपका लोकल मीडिया पर भी प्रमोशन आता है। जैसे कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ इनका मीडिया प्रमोशन किस किस तरीके से होता है, ये सब आपको प्रमोशन के तरीके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मैं आपको इनके कुछ आउटलेट्स की फ़ोटो दिखा रहा हूँ, जो पटना का आउटलेट है, धनबाद का आउटलेट है, मुंबई का आउटलेट है या फिर त्रिपुरा अगरतला का आउटलेट है। इन आउटलेट्स की मैंने आपको फ़ोटो दिखाई है। ये इनका मेन्यू है, एक बार मैं आपको मेन्यू दिखा देता हूँ।
जिसमें कि आपने देखा कि तंदूरी मोमोज हैं, स्पेशल मोमोज हैं, फ्राइड मोमोज है, बर्गर है, पास्ता है, मैगी है, कॉफ़ी एंड कॉकटेल्स हैं, चाय है, सोया तंदूरी चाप है, चाइनीज़ मैजिक है, चाइनीज़ मैजिक के अलावा कई तरह के बेवरेजेज हैं और सूप्स हैं। तो ये इनका कंप्लीट मेन्यू है। इनका मेन्यू बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव मेन्यू है। कोई भी अगर इस स्टोर पर आएगा तो बार बार आएगा, क्योंकि हर बार वो कुछ नई चीज़ टेस्ट कर पाएगा और इनका प्राइसिंग भी बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव है। सो, ये कुछ लाइव फोटोज हैं जो इन्होंने क्लिक की हैं after preparation of the food. ये आप देख सकते हैं, मैं आपकी स्क्रीन पर स्टिल किया हुआ है। आप इन फोटोज़ को देखकर भी पता लगा सकते हैं कि क्या यम्मी फूड होगा। Now friends, अगर आप Franchise लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन पर जो लिंक दिया गया है उस लिंक पर भी आप क्लिक कर कर आप डिटेल्स फिल कर सकते हैं।
तो दोस्तों, मैंने आपको बताया कि Momo Magic cafe किस तरीके से आपके लिए बहुत बेनिफिशियल साबित होने वाला है, किस तरीके से आप पाँच छः लाख रुपए में Momo Magic cafe की Franchise ले सकते हैं और महीने का पचास हज़ार रुपये से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक अर्न कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप इस बिजनेस को शुरू करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें, या फिर आपको जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है उसको क्लिक कर कर डायरेक्टली हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और साथ ही साथ आपको एक गूगल फॉर्म दिया गया होगा, उस गूगल फॉर्म को भी फिल कर सकते हैं। और ऐसे ही बिजनेस अपॉर्चुनिटीज मैं आपके लिए आगे भी लेकर आता रहूंगा। मैं हूं आशीष अग्रवाल, आपका अपना बिजनेस दोस्त, और आप सभी देख रहे हैं Franchise Batao.